Hello everyone, my name is DrImran Khan and welcome back to my channel. आज हम लोग चैप्टर सॉल्यूशंस ग्रेड 12th का नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, जिसमें हम लोग आगे के टॉपिक्स पढ़ेंगे। प्रीवियस टॉपिक हमने जो पढ़ा था that was relative lowering of vapour pressure, हम लोग Colligative Properties कर, कर रहे थे और आज हम लोग दो Colligative Properties कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला है Elevation in Boiling Point और दूसरा है Depression in Freezing Point. अच्छा, तो पिछले टॉपिक में या पिछले वीडियो में आपने ये समझ लिया था कि जब भी आप नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट किसी वॉलेटाइल सॉल्वेंट में डालते हैं तो vapour pressure of the solution decreases. Alright, जब वेपर प्रेशर सोल्यूशन का डिक्रीज़ हो जाएगा तो उसका Boiling Point, सोल्यूशन का Boiling Point वो इंक्रीज़ हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि जब वेपर प्रेशर कम हो जाता है, देखिए पहले ये समझने की कोशिश करिए कि बॉइलिंग कब होगी। बॉइलिंग तब होती है when the vapour pressure of the liquid becomes equal to the atmospheric pressure. ये तो जब, अ, जो अगर कंटेनर बंद नहीं है तो ये कंडीशन होती है, अगर कंटेनर बंद है तब ये बोला जाता है कि बॉइलिंग तब होगी जब vapour pressure of the liquid becomes equal to the pressure that is to the vapour pressure that is present in the container. यहाँ पर हम ये कंसिडर करते हैं कि कंटेनर खुला हुआ है, तो हम ये बोलेंगे definition that boiling will start only when the vapour pressure of the liquid becomes equal to the atmospheric pressure. अब जब आपने नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया है तो सोल्यूशन का वेपर प्रेशर तो कम हो जाएगा। This is the atmospheric pressure, this is the vapour pressure of the solvent. जैसे ही आपने इसमें नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डाला वैसे ही vapour pressure of the solution कम हो जाएगा, तो आपको इसको ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा ना। जब आपको ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा या टेम्परेचर इसका बढ़ाना पड़ेगा तभी तो सोल्यूशन का vapour pressure becomes equal to the atmospheric pressure. तो इस वजह से जो सोल्यूशन का जो वे-, अ, Boiling Point होता है वो बढ़ जाता है। तो हम एक टर्म यहाँ पर यूज़ करते हैं delta T B. Delta T B is equal to Boiling Point of solution minus Boiling Point of solvent. ठीक है। अच्छा, अब जो रिलेशन आप यूज़ करेंगे अपने Numericals वगैरह में, वो रिलेशन कौन सा होता है, कैसे डिराइव होता है, ये ज़रा समझ लीजिए। आपके बोर्ड में Derivation नहीं पूछा जाएगा, मगर फिर भी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए हो सकता है कॉम्पिटिशन में इससे रिलेटेड कुछ पूछ लिया जाए, तो, आ, आपको Derivation एटलीस्ट आना चाहिए। हम लोग रिलेटिव, हम लोग Elevation in Boiling Point का Derivation करेंगे और Depression in Freezing Point का बिल्कुल सिमिलर Derivation होता है, तो मैं आपको वहाँ पर बस थोड़ा सा गाइड कर दूंगा, तो आप उसको समझ लीजिएगा। ऑलराइट, तो ये ग्राफ है, ये रिलेटिव, ये, अ, Elevation in Boiling Point का ग्राफ है। आप ये देख सकते हैं कि तीन स्लोप्स यहाँ पर ब्लू से मैंने बनाए हैं। सबसे पहला वाला जो है वो सॉल्वेंट का है, दूसरा है वो सोल्यूशन 1 का है, एंड सेकंड है वो सोल्यूशन 2। सोल्यूशन 2 मतलब कॉन्सेंट्रेशन चेंज कर दिया गया, सॉल्वेंट सेम है मगर कॉन्सेंट्रेशन चेंज कर दिया गया। ऑलराइट, ये, अ, इनिशियल टेम्परेचर, ये टेम्परेचर टी वन, ये temperature T two, and P naught is the vapour pressure of the pure solvent, P one is the vapour pressure at two different stages या टू डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन। अब इसका Derivation देखिए, बहुत सिंपल Derivation है इसका। आपको अगर आप इसको as a straight line consider कर लें, ये जो ई डी बी वाली लाइन है एंड ई सी वाली लाइन है, अगर आप ये स्ट्रेट कंसिडर कर लें तो आपको यहाँ पर दरअसल दो ट्राइंगल दिख रहे हैं जो कि एक दूसरे के सिमिलर हैं। एक है triangle A C E and which is similar to triangle A B D, देख सकते हैं triangle A B D and triangle A C E, ये दोनों एक दूसरे के सिमिलर हैं। ऑलराइट, तो जब सिमिलर होते हैं तो आप इन दोनों के ट्राइंगल्स के जो साइड्स होते हैं उनका आप उसका रेशियो आप निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर मैं ये लिख दूँ A C upon A B is equal to A E upon A D, ऐसे आप लोग ने सिमिलर, जब सिमिलर ट्राइंगल्स कर रहे होंगे तो आपने इसको पढ़ा होगा। ऑलराइट, अब देखिए ए सी क्या है, ए सी is this, तो हम लोग अगर ऐसे लिख दें T two minus T naught, कोई दिक्कत नहीं, T two minus T naught. A B is what, A B देखिए T one minus T naught. अब ए ई क्या है, ये ए ई है। ऑलराइट, तो P naught minus P two. Alright, and A D क्या है, P naught minus P one, this is A D, तो P naught minus P one. ठीक है, क्या ये डेल्टा टी टू है? बिल्कुल है। क्या ये डेल्टा टी वन है? हाँ है। क्या ये डेल्टा पी टू है? यस। क्या ये डेल्टा पी वन है? यस। ठीक है, समझ में आ गया ये चीज़। अब क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, can this be written as delta T is directly proportional to delta P? Yes, it can be written. देखिए सब तो सेम है, सब तो बराबर एक दूसरे के, तो hence this can be written. तो ये आपका पहला एक रिलेशन बन गया। ओके, अच्छा, अब आपको राउल्ट्स, अ, राउल्ट्स लॉ से जो आपने डिराइव किया था relative lowering of vapour pressure, ज़रा उसका फॉर्मूला देखिए क्या होता है। तो relative lowering of vapour pressure from Raoult's law, from Raoult's law, R A O U L, from Raoult's law, यहाँ पे एक अगर हम लाइन ड्रॉ कर दें तो क्योंकि Derivation में थोड़ा सा ज़्यादा चीज़ें मुझे, मुझे लिखनी है तो मैं यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दूँ। फ्रॉम राउल्ट्स लॉ, P naught minus P S upon P naught is equal to N B upon N A होता है। अगर आप उसको ये कंसिडर कर लें that it is a very dilute solution, तो N B upon N A होता है, and N B upon N A can be written as, इस पूरे रिलेशन में P naught that is the vapour pressure of the pure solvent and M A that is molecular mass of the solvent, ये कांस्टेंट होगा, राइट। तो अगर ये दोनों कांस्टेंट है तो हम क्या इसको ऐसे बोल सकते हैं that delta P is directly proportional to W B upon M B into W A. तो ये हो गया। अब आप ये देख सकते हैं that delta P is directly proportional to delta T, तो क्या मैं इसको ऐसे करके लिख सकता हूँ? जी हाँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। ठीक है, ये मैंने अपने तरफ से अभी लिख दिया, ये फिर से। तो अगर मैं डेल्टा टी एंड इसको इक्वेट करूं और प्रोपोर्शनलिटी साइन हटा दूं तो इसकी जगह आ जाएगा के। अब जो के है that is called as elevation constant, elevation constant. अब इसकी कोई अगर डेफिनेशन आपसे पूछे, या बॉइलिंग Elevation कांस्टेंट ये भी बोल सकते हैं, या Elevation कांस्टेंट भी बोल सकते हैं, या Boiling Point कांस्टेंट भी बोल सकते हैं इसको। ऑलराइट, तो अगर कोई आपसे डेफिनेशन पूछे तो कैसे करेंगे? इफ, अब इसके देखिए तीन कंडीशंस मैं आपको बताता हूँ कि आगे आपको बहुत यूज़ होगा, यूज़फुल होगा। If W B upon M B is equal to 1, मतलब number of moles of solute 1, that is added is 1, and mass of the solvent is 1 gram, तो so delta T is equal to K आ जाएगा। ठीक है, तो तुरंत आपको एक फॉर्मूला मिल गया, एक डेफिनेशन इनफैक्ट मिल गई। So it is the elevation in the Boiling Point produced when 1 mole of solute, 1 mole of solute is added to 1 gram of solvent. ठीक है, तो K is the elevation constant here, या Boiling Point कांस्टेंट भी इसको बोल सकते हैं। अब हम ज़रा सेकंड कंडीशन देखते हैं, उसको मैं रब कर देता हूँ, बाद में लिख दूंगा। अब देखिए सेकंड कंडीशन क्या हो सकती है भैया, देखो ये देखो सेकंड कंडीशन, ये आपकी पहली condition. Second condition, if W B upon M B is equal to 1 and W A is equal to 100 grams, ऑलराइट, तो ये आ जाएगा delta T is equal to K upon hundred. देखिए यहाँ पर जब पुट करेंगे तो delta T is equal to K upon hundred and this is, इसको के डैश बोलेंगे। अब ये के डैश क्या होता है? ये के डैश होता है molecular elevation constant. Molecular elevation, ठीक से लिखते हैं, मॉलिक्यूलर Elevation कांस्टेंट, राइट। तो मॉलिक्यूलर Elevation कांस्टेंट को आप कैसे डिफाइन करेंगे? So it is the elevation in Boiling Point produced when one mole of solute is added to 100 gram of solvent. This is molecular elevation constant. ठीक है, तो के अगर आपको के की वैल्यू पुट करनी है, मतलब इस फॉर्मूले में अगर आपको के की वैल्यू पुट करनी है तो K is equal to K dash into hundred put करेंगे, तो यहाँ पर के डैश इंटू हंड्रेड आ जाएगा, राइट। ऑलराइट, अगर तीसरा कंडीशन देखिए, अब तीसरी condition, if W B upon M B is equal to one and W A is equal to one thousand grams, so delta T is equal to K upon 1000 and this is called as KB. अब ये KB क्या है? KB is called as molal elevation constant. Molal elevation constant. इसका एक और नाम है, एक और नामकरण है इसका, इसको एक और नाम से बोलते हैं एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट। एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट से बोला है, इसको बुलाया जाता है। ऑलराइट, तो अगर मैं k की जगह k की वैल्यू अगर पुट करने की कोशिश करूं, so k will be equal to 1000 KB। ठीक है, अब डेल्टा टी भी, डेल्टा टी वाले फॉर्मूले में इसको पुट करिए, so delta T will become KB into W B upon M B into W A into ये ऊपर देखिए 1000 चला गया। ऑलराइट, समझ में आया ये चीज़? अब ये देखिए, ये कि ये चीज़ पूरी क्या है, ये W B upon M B is what, number of moles of solute upon mass of solvent. ये ग्राम्स में है और ये केजी में कन्वर्ट हो गया, तो इसको क्या बोलते हैं, number of moles of solute upon weight of solvent in KG, that is called as molality. तो delta T is equal to K B into molality. एक ये रिलेशन आपको और बहुत इंपॉर्टेंट मिल गया है। यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो जब इसका स्क्रीनशॉट लें तो।
ऑलराइट, तो यहाँ पर आपने तीन केसेस देखे। पहले केस में जब weight of solvent was number of moles of solute तो वन ही लेना है, यहाँ पर वेट ऑफ सॉल्वेंट जब वन ग्राम था तो हमें Elevation कांस्टेंट मिला। जब यहाँ पर वेट ऑफ सॉल्वेंट हंड्रेड ग्राम्स हो गया तो आपको मिला मॉलिक्यूलर Elevation कांस्टेंट, एक न्यूमेरिकल भी हम लोग करेंगे। एंड जब आपने वेट वन थाउजेंड ग्राम्स ले लिया, जो वन थाउजेंड ग्राम्स लिया तो जो आपको कांस्टेंट मिला that is called as molal Elevation constant, या उसको बोलते हैं एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोलते हैं। फिर आपको एक ये रिलेशन मिला, यही फॉर्मूला आप हर जगह यूज़ करेंगे C B S E and I S C में, ठीक है। और ये एक तो ये ज़रूरी नहीं है कि C B S E and I S C में ही, मगर this is the main formula. Alright, numerical ज़रूर देखिएगा कि वो मॉलिक्यूलर Elevation कांस्टेंट उन्होंने दिया है कि मोलल Elevation कांस्टेंट उन्होंने दिया हुआ है, तो ये न्यूमेरिकल में ज़रूर चेक करिएगा। ऑलराइट, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए ताकि मैं आगे एक राउल्ट्स लॉ का स्टेटमेंट स्टेट कर सकूँ एंड एक फॉर्मूला और आपको बता सकूँ। Quickly take a screenshot. So जैसा अभी मैंने बताया राउल्ट्स लॉ मैं स्टेट करना चाहता था इसमें, the Elevation and Boiling Point of a solution of non volatile of non electrolyte is proportional to its molality. अभी आपने जो नीचे फॉर्मूला देखा था यहाँ पर delta T B is equal to K B, ये delta T is equal to K B into molality, तो वही एक्सप्रेस कर रहा है। And equal molar solutions of all the substances in the solvent will show same equal Elevation in Boiling Points, ठीक है। तो अगर इक्वल uh, मोलालिटी है सॉल्यूशंस की इन the same solvent तो उनका जो Elevation in Boiling Point होगा वो हमेशा सेम रहेगा। तो these two expressions were given by Raoult's, ठीक है। एक टर्म मैं और बताना चाहता था यहाँ पर आपको कि मोलल Elevation कांस्टेंट जो है वो सॉल्वेंट के ऊपर डिपेंड करता है, तो उसको हम लोग थर्मोडायनेमिकली भी कैलकुलेट कर सकते हैं, वो इस फॉर्मूले से K B is equal to R T B square upon one thousand L V. यहाँ पर R is gas constant, R is gas constant जिसकी वैल्यू आप जानते हैं टू कैलोरीज पर केल्विन पर मोल होती है या eight point three one four joules per kelvin पर मोल होती है। वो आपको चेक करना पड़ेगा कि लेटेंट हीट किस यूनिट में दी हुई है। लेटेंट हीट यूजुअली कैलोरीज में दी जाएगी, तो लेटेंट हीट अगर कैलोरीज में दी जाएगी, this is latent heat, latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation. तो लेटेंट हीट अगर कैलोरीज में दी गई है तो आपको आर की वैल्यू भी कैलोरी में लेनी पड़ेगी, मतलब टू। अगर लेटेंट हीट की कोई और यूनिट दी गई है तो आपको भी वही यूनिट लेनी पड़ेगी, ठीक है। एंड ये जो टीबी आप देख रहे हैं this is Boiling Point of solvent.
So this is Boiling Point of solvent, ठीक है। तो आपको ये एक फॉर्मूला और बहुत ज़रूरी है, ये फॉर्मूला, उसको हमेशा याद रखिएगा। Quickly take a screenshot, then उसके बाद हम लोग आते हैं, अ, depression in freezing point. Next colligative property is depression in freezing point. Uh, सबसे पहले ये समझिए कि Freezing Point होता क्या है कि the, uh, the point, the temperature at which the vapour pressure of the liquid becomes equal to the vapour pressure of its corresponding solid. Alright, तब फ्रीजिंग स्टार्ट होती है लिक्विड की। फिर से बोल देता हूँ, when the vapour pressure of the temperature at which the vapour pressure of the liquid becomes equal to the vapour pressure of the corresponding solid, ठीक है, तब फ्रीजिंग स्टार्ट होती है। That is what is the definition of freezing point. अच्छा, अब जब, अ, तो इसका मतलब डेल्टा टी एफ अगर आप निकालें, this is change in freezing point, तो इसका मतलब Freezing Point of solvent, ये फॉर्मूला होगा freezing point of solvent minus freezing point of solution, क्योंकि यहाँ पर सोल्यूशन का Freezing Point कम है, sol-, solvent का Freezing Point ज़्यादा। Derivation की जब हम बात करें तो Derivation जैसे आपने पहले किया था एग्जैक्टली वही Derivation है, बस थोड़ा सा ग्राफ चेंज हो जाएगा, ग्राफ को ध्यान रखिएगा। बाकी ट्राइंगल जैसे ट्राइंगल्स यहाँ पर बने हैं वैसे आप दो, एक ट्राइंगल इधर एक ट्राइंगल इधर बना के आप वैसे डेराइव इसको कर सकते हैं। तो आफ्टर Derivation जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा delta T F is equal to K F into W B upon M B into W A into thousand. Exactly वही चीज़ आ गई। यहाँ पर जो के एफ है that is called as molal depression constant, depression constant, और इसको एक और नाम से बोल सकते हैं क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी इसको बोल सकते हैं, राइट। और जैसे आपने देखा था delta T F is equal to K F into molality, वही यहाँ पर भी चलेगा। अगर आपको के एफ को डिफाइन करना है तो कैसे डिफाइन करेंगे, it is the depression in freezing point, uh, obtained when one mole of non-volatile solute is dissolved in 1000 gram of solvent. बिल्कुल वही डेफिनेशन, ठीक है, जो आपने अभी मोल, uh, uh, Elevation constant के लिए आपने देखी थी। तो Depression कांस्टेंट था, फिर मॉलिकुलर, uh, यहाँ पर मॉलिकुलर Depression कांस्टेंट होगा, फिर मोलल Depression कांस्टेंट, जैसे आपने पहले देखा था वैसे ही एग्जैक्टली यहाँ पर बस Elevation की जगह यहाँ पर Depression यूज़ कर देंगे, ठीक है। अच्छा, जो थर्मोडायनेमिकल, जो थर्मोडायनेमिक रिलेशन था वो भी यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम के एफ कैलकुलेट करेंगे, R T F square upon one thousand L F. यहाँ पर R is gas constant, this is freezing point of, freezing point of solvent, And L F को हम लोग बोलेंगे latent heat of fusion, latent heat of fusion. बाकी यूनिट का ख्याल रखने के लिए जैसे मैंने पहले बताया था एग्जैक्टली वही चीज़ है यहाँ पर भी, ठीक है। So this was depression in freezing point. Alright, अब हम लोग यहीं पर जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। दो टर्म्स हैं। सबसे पहला टर्म है यहाँ पर Anti freeze. सबसे पहला टर्म है यहाँ पर Anti freeze. ऑलराइट, यहाँ पर Anti freeze का मतलब नाम से पता चल रहा है कि वो सब्सटेंस जो कि फ्रीज ना होने दे। अ, जो सर्द जो जगहें होती हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर कम होता है, तो वहाँ पर गाड़ियों के रेडिएटर्स में, अ, यूजुअली पानी डाला जाता है, राइट। तो जिसकी वजह से टेम्परेचर कम होने की वजह से वो जो पानी होता है वो, अ, फ्रीज़ हो जाता है। तो होता क्या है, Anti freeze डाला जाता है। Anti freeze का एग्जाम्पल मैं आपको बता दूँ, ethylene glycol. Ethylene glycol is an example of anti freeze. Alright, तो जब, अ, इथाइलिन ग्लाइकॉल डाला जाता है इन वाटर, तो जो सोल्यूशन बना उसका Freezing Point कम हो गया। जब Freezing Point कम हो गया तो अब वो ज़ीरो डिग्री पे फ्रीज नहीं करेगा, अब वो फ्रीज करेगा somewhere on for example minus ten या माइनस फिफ्टीन पे फ्रीज करेगा, ठीक है। So this is the role of an anti freeze. वो फ्रीज, Freezing Point कम कर देता है ऑफ the solvent, ठीक है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट जो टर्म है यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, and that is freezing mixture. Freezing mixture सबसे कॉमन एग्जाम्पल Freezing Mixture का है ice plus salt, common salt, right. तो जब आप ये कॉम्बिनेशन लेते हैं, जब ये आप मिक्सचर बनाते हैं, तो ये मिक्सचर दरअसल टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा कम कर देता है। ये रेफ्रिजरेंट या फिर कोल्ड स्टोरेज वगैरह में टेम्परेचर कम करने के लिए यूज़ किया जाता है। आप कभी-कभार किसी आइसक्रीम स्टोर्स वगैरह में जाइए तो वहाँ पर जैसे ठग्गू के लड्डू टाइप का जो स्टोर जाइए तो वहाँ पर वो जो घुमाते हैं उसके साइड में आइस रहता है, उसके ऊपर ये डालते हैं। तो वो दरअसल करता क्या है, वो जो अंदर सोल्यूशन पड़ा हुआ, जो आइसक्रीम पड़ी हुई है, उसमें से हीट को अब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके वजह से टेम्परेचर और कम हो जाता है जो उस कंटेनर के अंदर जो आइसक्रीम रखा हुआ है। So that is what is called as freezing mixture. तो Freezing Mixture का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ice plus salt, right. You can quickly take a screenshot, फिर हम लोग कुछ Numericals करते हैं। सो, हमारा पहला न्यूमेरिकल है on dissolving 10.8 gram of glucose. तो ग्लूकोज is your solute, तो डब्ल्यू बी दे दिया गया है 10.8 ग्राम्स, ऑलराइट। तो एंड ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास आपको पता ही है, M B is equal to 180 grams. In forty gram, 240 grams of water, मतलब सॉल्वेंट का आपको मास दे दिया गया 240 ग्राम्स, ठीक है। सॉल्वेंट का मॉलिक्यूलर मास आपको पता है that is 18 grams.
Uh, its boiling point increases by 0.13 degree Celsius. Boiling point increases by 0.13 मतलब डेल्टा टी बी दे दिया गया है आपको। Boiling point increases by, alright, that is 0.13, ठीक है, डिग्री सेल्सियस। अच्छा, एक गलती मत करिएगा, यहाँ से इसको केल्विन में चेंज मत करिएगा, डेल्टा टी बी आपको दिया गया है, ऑलराइट, तो इसको केल्विन में चेंज मत करिएगा। Calculate the molecular elevation constant. अब मॉलिकुलर Elevation कांस्टेंट पूछा गया है, वही ये सेकंड वाला जो केस था यहाँ पर जो मैंने किया था मॉलिकुलर Elevation कांस्टेंट, तो उस केस में फॉर्मूला आपका क्या होगा, delta T B is equal to K into W B M B into W A into 100 होगा, 1000 नहीं होगा। 1000 अगर हो जाएगा तो वो मोलल Elevation कांस्टेंट हो जाएगा। This is molecular elevation constant, तो हमें ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, मैंने उस वक्त भी आपसे बोला था। बस सारी वैल्यू अपन लोग को पता है, ये लो के निकालना है अपन लोग को। W B is 10.8, M B is 180, W A is 240, alright, into 100, ठीक है। तो मैं ज़्यादा सॉल्व, तो मैं ज़्यादा सॉल्व नहीं करूँगा। K is equal to 5.2, ठीक है, समझ में आ गया सबको। क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट uh, क्वेश्चन है, two elements A and B form two compounds having molecular formula A B two and A B four. A B two and A B four, ये दोनों कंपाउंड मिलके बनाते हैं। ए एंड बी ये दो कंपाउंड बनाते हैं, A B two and A B four. When dissolve in 20 gram of benzene, तो डब्ल्यू ए आपको दे दिया गया 20 ग्राम, राइट। बेंजीन दिया हुआ है, चलिए आगे देखते हैं, ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसकी। 1 gram of, uh, when dissolve in 20 gram of benzene, 20 gram of benzene लिख देते हैं यहाँ पर, तो आपको क्वेश्चन याद रहेगा। Uh, 1 gram of A B two lowers the freezing point by 2.3 degree Celsius. 1 gram of A B two, तो ये आपका, ये दरअसल आपका सल्यूट हो गया। तो, uh, ये W B of A B two ये ले लेते हैं हम लोग, दिस इज 1 ग्राम, तो it lowers the freezing point by 2.3, मतलब delta T F lowers the freezing point by 2.3, मतलब delta T F is 2.3 degree Celsius. Kelvin में चेंज मत करिएगा। Alright, whereas 1 gram of A B four, फिर ये W B of A B four, ये आपका सल्यूट है ना, तो मैं इसीलिए इसको W B, lowers the freezing point 1 gram lowers the freezing point by 1.3। अब इसके लिए जो Freezing Point Depression है that is 1.3 degree Celsius. Alright, the molal depression constant of benzene, molal depression constant मतलब के एफ ऑफ बेंजीन, के ये सॉल्वेंट के ऊपर डिपेंड होता है ना, डिपेंड करता है, सॉल्वेंट का की वैल्यूज होती हैं। That is in 1000 gram is 5.1, K F of benzene in 1000 gram is 5.1। 1000 ग्राम मतलब ये मोलल, अ, Depression कांस्टेंट दिया हुआ है। अगर यहाँ पर 100 दिया होता तो ये मॉलिकुलर Depression कांस्टेंट दिया होता। तो ये के एफ की वैल्यू दी है 5.1। आपको क्या निकालना है? Calculate the atomic masses of A and B. तो क्वेश्चन है calculate the atomic masses of A and B. अरे ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन आ गया, ये आपको निकालना है। And this is, these are all given data. ठीक है, तो सबसे पहले हम एक रिलेशन बता, बनाते हैं, राइट। तो आप देखिएगा क्या हो रहा है यहाँ पर। तो फॉर्मूला जैसे आपको पता है, फॉर्मूला जैसे आपको पता है कि delta T F is equal to K F into W B upon M B into W A into thousand. Delta T F आपको पता, पहले आप ए बी टू चेक करिए, तो delta T F is 2.3, K F is 5.1, क्योंकि तो बेंजीन ही सॉल्वेंट है, दोनों केस में बेंजीन सॉल्वेंट है। W B 1 gram, molecular mass of B ये तो आपको निकालना है। मॉलिकुलर मास क्या मैं ए बी टू का मॉलिकुलर मास ऐसे लिख सकता हूँ, ए प्लस टू बी, ए का मॉलिकुलर मास प्लस बी का मॉलिकुलर मास, अब बी के दो एटम है इसलिए A plus two B molecular mass of A B two, and W A is how much, 20 into thousand. Alright, इसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा A plus two B is equal to, uh, hundred and ten point eight six. ठीक है, सिमिलरली हम लोग सॉल्व करते हैं फॉर ए बी फोर, बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व करते हैं फॉर ए बी फोर। तो डेल्टा टी एफ, अब सीधे सीधे हम लोग, अ, फॉर्मूला में पुट करते हैं फॉर ए बी फोर, सीधे सीधे हम लोग फॉर्मूला पुट करते हैं। तो डेल्टा टी एफ इसके लिए 1.3 है, के एफ की वैल्यू is 5.1, W B, a, 1 ग्राम दिया हुआ है। अब ये ए प्लस फोर बी आ जाएगा क्योंकि यहाँ पर ए बी फोर चार एटम है बी के और एक एटम है, अ, ए का, तो ए प्लस, ए प्लस फोर बी आ जाएगा। Alright, and, uh, W A is 20 gram of benzene में मिक्स हुआ है, ये तो 20 ग्राम ही रहेगा, प्लस इंटू, इंटू थाउजेंड। ऑलराइट, तो ए प्लस फोर बी आ जाएगा, अ, 196.15। अब आपके पास देखिए दो सोल्यू-, दो इक्वेशंस मिल गई, A plus two B is equal to this much and A plus four B is equal to this much. तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे आराम से, बहुत मज़ेदार, आराम से सॉल्व हो गया ये। ये देखिए, ये आपका पहला इक्वेशन, ये आपका दूसरा इक्वेशन। पहला equation is 110.86 and this is 196.15। Solve कर लीजिए, ऐसे करके जब आप सॉल्व करेंगे, राइट, तो ये minus two B is equal to Eighty five minus eighty five point two nine आएगा। सो बी की वैल्यू आ जाएगी इसमें forty two point six four five, forty two point six four five. मैं इसमें से बस आंसर देख के आपको बता रहा हूँ। बी की वैल्यू आ गई, सो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, अब यहाँ से आगे चलिए। So A will be equal to, A will be equal to twenty five point, twenty five point five seven. ठीक है, यही तो आपको निकालना था। Atomic mass of B, atomic mass of A, simple. Alright, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बस आपने ये खेल था, बस यहाँ पर ये खेल था। ठीक है, समझ में आ गया। Quickly take a screenshot, we'll do one more numerical. Next numerical देखते हैं, लास्ट न्यूमेरिकल आज का, question number 3। Calculate the molal depression constant. Molal depression constant मतलब के एफ बोल दिया भैया निकालने को, लियो भैया। Uh, of a solvent which has a freezing point of 16.6 degree Celsius. Freezing point solvent का दिया हुआ है, सॉल्वेंट का Freezing Point दिया हुआ है 16.6 डिग्री सेल्सियस। अब सिर्फ एक इंडिविजुअल का दिया हुआ है, राइट, तो इसको आपको केल्विन में चेंज करना पड़ेगा, राइट। तो इसको सॉल्व करके आएगा 289.6 केल्विन। ठीक है, फिर बोला गया है and latent heat of fusion is, latent heat of fusion L F is 180.75। Unit ज़रा चेक करते हैं, joules per gram. Oh my god, ये जूल्स में आ गया, तो आपको आर की वैल्यू भी जूल्स में लेनी पड़ेगी। सो आर की वैल्यू आप क्या जूल्स में लेंगे, 8.314 जूल्स पर केल्विन पर मोल। याद आया, अगर ये कैलोरीज में होता तो यहाँ पर 2 कैलोरीज आप वैल्यू लेते। बस वो फॉर्मूला आपको याद ही है कि F is equal to R T F square upon 1000 L V. Answer value पुटाओ answer पाओ। तो K F is equal to 8.314, T F is 289.6, ये 1000 तो 1000 रहेगा, एल ये एल एफ फ्यूजन है ना, तो ये 180.75। सॉल्व करने पे वैल्यू आएगी 3.86। ठीक है, सो आपने देखा कि ये बहुत सिंपल न्यूमेरिकल है, बस आपको थोड़ी सी यूनिट पे खास ख्याल रखना था। Quickly take a screenshot please. So this was it in this particular video. ये Numericals, अ, ज़्यादा हाई फाई टाइप के नहीं थे, क्योंकि जो कंपटीशन में न्यूमेरिकल आते हैं, Colligative Property में, वो आते हैं जब आप इंक्लूड करते हैं दो या उससे ज़्यादा Colligative Property या वांट हॉफ फैक्टर जब इंक्लूड करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा जो वीडियो होगा सोल्यूशन चैप्टर पे, तो उसमें हम लोग कवर करेंगे osmotic pressure and want Hoff factor. जब आप वांट हॉफ फैक्टर कर लेंगे तो तब आपको अच्छे Numericals मिलेंगे। तो एक वीडियो हम लोग डेडिकेट करेंगे सिर्फ वांट हॉफ फैक्टर के लिए भी।
Alright, so I hope आपको आज का, आज के दोनों टॉपिक समझ में आ गए होंगे। Anti freeze समझ में आ गया होगा, Freezing Mixture समझ में आ गया होगा, Derivation समझ में आ गया होगा, एवरीथिंग। ठीक है, कोई भी अगर डाउट हो so you can mention it in the comment, मैं उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। So by this, this is DrImran Khan signing off. Hope you all have enjoyed the video. Thank you for watching it. Thank you. Thanks a lot.